नमस्कार मैं अब से कुमार और आप हैं बिहारी निउज के साथ और आज हम बात करेंगे बिहार के DGP गुपतेस्वर पांडे के बारे में बिहार सरकार ने 1987 बैज के IPS अधिकारी गुपतेस्वर पांडे को बिहार का नए पूलिस महानिदेशक यानि DGP बनाया है पांडे पुर्व DGP के एस तिर्बेदी की जगह लिये हैं बिहार कैडर के 1987 बैज के IPS गुपतेस्वर पांडे को लोगसभा चुनाओ से ठीक पहले बिहार के DGP बनाये गए थे बिहार में तेज त्रार पुलिस अधिकारी की छबी वाले गुपतेस्वर पांडे ने और अंगाबाद, बेगु सराय, जहानाबाद, अरवल, नालंदा जैसे जीलों में SP रहें और इस दोरान उन्होंने उस जबाने के बड़े-बड़े सातिर क्रिमिनल्स को या तो आपरेशन चला कर मार गिराया या जेल में पहुचा दिया साहित्य और संगीत के छेत्र में भी दखल रखने वाले गुपतेस्वर पांडे मुंगेर मुझभफरपूर के डियाईजी भी रहे हैं बाद में वे मुझभफरपूर में आईजी भी बने और फिलहाल उनके पास डिजी ट्रेनिंग और डिजी पुलिस अकेडमी की जिम्मेदारी थी गुपतेस्वर पांडे विशेज साखा में आईजी रहे हैं उसके साथ ही मुझभफरपूर और दर्भंगा जोन का आईजी होने के साथ एडीजी मुख्यालय, एडीजी, बीतन्तु और एडीजी, बीएमपी भी रहे हैं गुपतेस्वर पांडे को आम जन्मानस के अलावा सरकार की नजर में अपराध नियंत्रक और कड़क परसासक के साथ ही बिशेश और एस्मार्ट पुलिसिंग के लिए जाने जाते हैं गुपतेस्वर पांडे 1987 बैच के IPS अधिकारी हैं उनका जन्म बकसर जीले के छोटे से गाउं गेरुआ में 1961 में हुआ था बारहवी की कक्छा में प्रथम स्रेडी से उत्रीड करने के बाद पांडे ने पटना 200 विद्याले में नमांकन कराया 1986 में IRS बने तब वह अपनी इस नोकरी से संटूस्ट नहीं थे उन्होंने दुबारा UPSC की परिक्षा दी और IPS बने 31 साल की सेवा में गुप्तेस्वर पांडे ASP, SP, SSP, DIG, IG, ADG के रूप में बिहार के 26 दिलों में काम कर चुके हैं उन्होंने 1993 में बेवु सराय और 1996 में बिहार के जहानाबाद में अपराध रोकने के लिए बड़ी करवाई की थी गुप्तेस्वर पांडे पहले ही साथ कर चुके हैं कि अपराध परनकेल कसना उनकी पहली प्राथ मिक्ता होगी इसके लिए वह एक टीम बनाएंगे जिसमें सारे सीनियर IPS अधिकारी रहेंगे उनके अनुसार काम में कोता ही बरतने वाले पुलिस अधिकारी नपेंगे बिहार में गुप्तेस्वर पांडे ने सराब बंदी को भी सक्ती से लागू करने का इरादा जता चुके हैं उन्होंने वाकई बिहार की पुलिसिंग को पीपुल्स फ्रेंडली बनाने का काम किया जिसकी चाहत मुख मंत्री भी रखते हैं नितीश कुमार के ड्रीम प्रोजेक्ट पुर्ण सराब बंदी को जमीन पर उतारने में मदद की गुप्तेश्वर पांडे द्वारा नसा मुक्ती और सराब बंदी को लेकर हाल के दिनों में चलाय गए अभियान की वज़य से चर्चा में रहे थे राज्य के कई इलाकों में परिस्थीतियों के बेकाबू होने के बाद बिहार सरकार द्वारा गुपतेश्वर पांडे को वहां इस्थीती संभालने के लिए भेजा जाता है और खास बात यहां है कि उनके जाने के बाद इस्थीतिया नियंत्रड में हो जाती है सूबे में कही भी इस तरह के तनाव की खबरे मिलने के बाद उन्हें इस्थीती को नियंत्रड करने के लिए भेजा जाता रहा है बिहार में बिशेश और स्मार्ट पुलिसिंग के लिए गुपतेश्वर पांडे को जाना जाता है किसी भी जीले में हिंसक जड़प और तनाव का महोल पैदा हो जाने के बाद वहां की स्थीती को संभालने के लिए गुपतेश्वर पांडे को याद किया जाता है इससे पुर्व भी सरकार के लिए कई बार संकट मोचक साबित हो चुगी बरिष्ट IPS अधिकारी डी जी गुपतेश्वर पांडे का अपनी पूरा सेवा ओधी में अधिकान समय पुलिस मुख्याले से बाहर फिल्ड में ही बिता है जनकारी के मुताबिक चतरा, बेगु सराय, जहानाबाद, अरवल, औरंगाबाद, हजारी बाग और नालंदा जैसी जीलों में इनकी पुलिस कप्तानी को लोग आज भी याद करते हैं उसके बाद यह मुंगेर, बेतिया, मुजफर पूर में डी आईजी रहे और वहाँ जम कर सोशल इंजिनियरिंग के साथ स्मार्ट पुलिसिंग को अंजाम दिया खास कर बीधी बेवस्ता संभालने के मामले में इनकी कोई सानी नहीं है मोतिहारी के तुरकवलिया, सुगवली, रामगढवा से लेकर सीता मढ़ी, सीवहर, दर्भंगा, छपरा, सिवान, कटिहार और बैसाली यानि जब-जब भीषड संप्रदाइक तानाओ का महल उत्पन हुआ और इस्थिती बेकाबू हुई तब-तब सरकार ने वहां की स्थिती संभालने के लिए इन्ही को भेजा गुपतेश्वर पांडे के घटना स्थल पर पहुचते ही इस्थिती काबू में हुई और सरकार ने राहत की सास ली वहीं अगर बात करें तो औरंगाबाद और कर्टिहार में संप्रदाइक महल खराब होने पर इन्हें भेजा गया था और वह वहां स्थिती को संभालने में काम्याब रहे थे डी जी पी पहले ही अस्पष्ट कर चुके हैं कि पूलिस का काम अपराध नियंत्रण और बीधी बेवस्था बनाए रखना है इसके साथ ही वो ये भी अस्पष्ट कर चुके हैं कि सरकार की अपेक्षा पर खरे उतरने का पर्यास करेंगे मेरे कार्याले के दवरान अगर कोई उपलब्दी मिलेगी तो वह सिर्फ मेरी नहीं होगी या पूरे पूलिस विभाग की उपलब्दी होगी जनता के सहयोग और समर्थन के बल पर हम अच्छा काम करेंगे जो भी चुनावती है हम मिलकर उसका सामना करेंगे काम न करने वाले अफिसर के बारे में एक ही बात कह सकता हूँ कि वे नपेंगे ऐसा वे अपने फेस्बुक लाइब और मीडिया को डिये हुए इंटर्विव में कह चुके हैं वहीं अगर बात करें तो गुपतेश्वर पांडे कभी भी कहीं भी किसी भी जीला में या किसी भी थाना में राट को एक बजे भी चेकिंग में पहुच जाते हैं जिससे की आए दिन पुलिस अधिकारी सहीत अन्य पूरी पुलिस महकमे की क्लास लगती रहती है बिहार के नए डीजीपी गुपतेश्वर पांडे ने जब से जोईन किया है तब से ही वे बिहार के बेहतर पुलिसिंग की कोशिस में लगे हुए है अब आगे क्या बिहार की स्थिती रहती है ये देखने वाली बात है अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सेर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वहाँ लाइक सेर कीजिए सुक्रिया